तो गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं Transform ऑप्शन, और Transform ऑप्शन एडिट मेन्यू के अंदर ही मिलता है। देखिए एडिट मेन्यू में दो ऑप्शन मिलते हैं Transform के, एक तो है free transform और दूसरा है Transform. तो Transform के अंदर भी बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे scale, rotate, skew, distort etcetera, बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। ये जो tutorial है ये एडिट मेन्यू का ही अगला पार्ट है और आइए गाइज इसको हम शुरू करते हैं और देखते हैं इसका प्रॉपर प्रैक्टिकल करके। Welcome back. तो गाइज देखिए मैंने एक ब्लैंक फाइल खोली हुई है और इसके अंदर हम एक फोटो इंपोर्ट कर लेते हैं पहले। तो फाइल में चलते हैं और प्लेस एम्बेडेड करते हैं और यहाँ पर देखिए Photoshop आइकन मेरे पास है, मैंने इसको इंपोर्ट कर लिया और इसको मैं छोटा कर लेता हूँ, देखिए यहाँ से, और ऐसे छोटा करके मैं यहाँ रख लेता हूँ। और देखिए अब की बार आप ये देखें, देखो ये छोटा किया है तो जैसे ही हमने इसको एम्बेड किया तो देखिए ये यहाँ पर क्या बन गया, यहाँ बन गया स्मार्ट ऑब्जेक्ट। बात समझ रहे, स्मार्ट ऑब्जेक्ट बन गया ये। तो जब हम कोई भी फाइल प्लेस एम्बेडेड करते हैं Photoshop के अंदर तो वो स्मार्ट ऑब्जेक्ट बन जाता है, ये तो आपको पता ही है। तो ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट बन गया। अब मैं इसको देखो यहाँ पर कंट्रोल टी दबाकर Transform करता हूं। एक तरीका होगा कंट्रोल टी। अब कंट्रोल टी जो है ये शॉर्टकट है free transform का। अगर आप इसको एस्केप दबाकर Transform हटा दें और इसके बाद अगर एडिट में जाकर यहां पर free transform करें तो देखो इसके आगे लिखा है कंट्रोल टी, तो ये भी free transform होगा यहां से और कंट्रोल टी दबाकर भी free transform होगा। देखिए मैंने इसको किया, ये free transform इस पर अप्लाई हो गया। ठीक है, एक चीज बात समझे। अब देखिए जैसे ही हम free transform इस पर अप्लाई हुआ तो देखो यहां पर कुछ प्रॉपर्टीज खुल जाती हैं ऊपर। देखिए पहली प्रॉपर्टी है एक्स एक्सिस। एक्स एक्सिस की तरफ कितना मूव करना है, तो देखिए जैसे ये है 945, अगर आप यहां पर कर दें 1000 या 1046 तो देखिए इधर हो जाएगा। देखिए इधर मूव हो गया। अगर आप इसको वापस करना चाहते हैं तो वही 945 आप कर दीजिए, तो देखिए ये बीच में आ गया। तो ऐसे ही देखिए यहाँ पर वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस को भी आप चेंज कर सकते हैं। वाई एक्सिस में मैंने कर दिया देखो 900, एंटर किया, देखो नीचे आ गया 900। आप अपनी मर्जी से जितना भी करना चाहें कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर विड्थ है, विड्थ देखिए अभी कितनी है 4.43%, देखो ये परसेंट आ रही है, है ना। तो अभी आप इसको क्या करते हैं, यहाँ पर आपने कर दिया 7%, तो 7% आप करेंगे देखो विड्थ बढ़ गई। अब देखो ऐसी हाइट और विड्थ अलग अलग बढ़ रही है। देखो यहाँ पर अगर हम कर दें यहाँ पर देखो 5%, तो देखो यहाँ पर 5 या 6% हो गई। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक साथ बढ़े, एक साथ कम ज्यादा हो, तो देखो एक साथ पहले तो बराबर कर लें। अब बराबर कर लिया, बराबर करने के बाद देखो यहां पर आप लिंक कर दें। लिंक करेंगे तो देखो ये एस्पेक्ट रेशो में, एस्पेक्ट रेशो में बराबर बढ़ेगी। जैसे मान लीजिए आपने 4 करा यहां पर 4%, तो देखो 4% दोनों दो, 4% 4% हो गई। अगर आप यहां पर करते हैं 8% तो दोनों 8% 8% हो गई। तो ये क्या होगा, एस्पेक्ट रेशो में साइज बढ़ेगा और घटेगा। एक चीज और यहां पर समझ लें कि जब यहां पर स्मार्ट ऑब्जेक्ट होता है तो एंटर करने के बाद यहां से जैसे आप एंटर करेंगे, देखो आपने इसको पास आउट किया, ऐसे पास आउट करने के बाद फिर दोबारा जब आप कंट्रोल टी दबाते हैं तो वही परसेंट यहां पर आएगी जो परसेंट पहले थी, यानी 8% 8%। और अगर यहां पर स्मार्ट ऑब्जेक्ट ना हो तो वो परसेंट बार बार नहीं आती है, बार बार वो 100% बना देता है उसको।
इसको भी मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा जब ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट को मैं रेस्टराइज लेयर बना दूंगा, ठीक है। अभी आप समझे यहाँ पर देखो ये क्या eight percent, eight percent, eight percent हो गया। अब देखो ये एंगल है, एंगल को चेंज कर सकते हैं अपनी मर्जी से। आपने करा जी 25 डिग्री, तो इसे 25 डिग्री किया, देखो 25 डिग्री rotate हो गया। बात समझे। अब देखिए यहां पर एक चीज ये भी है, ये रैप है, इसको मैं बाद में बताता हूं। अभी यहां पर क्या होगा, देखो ये देखो आप यहां पर ये तो, ये तो आप डिस्कार्ड कर दें। डिस्कार्ड करने का मतलब हो गया कि इसमें Transform जो हमने अप्लाई किया है, जो हमने चेंजेस किए हैं वो अप्लाई नहीं होंगे, और या फिर आप अप्लाई कर दें तो देखो ये अप्लाई हो गया। अगर आप डिस्कार्ड कर देते तो ये वापस उसी पोजीशन पर आ जाता जिस पोजीशन से हमने स्टार्ट किया था Transform करना। देखो ऐसे ही मैं अभी कंट्रोल जेड कर रहा हूं, कंट्रोल जेड करने से देखो ये वापस वहीं आ जाएगा। अभी तो कंट्रोल जेड दो बार किया मैंने, वहीं आ गया। अब फिर से मैं कंट्रोल टी प्रेस करता हूं। कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद अब देखें यहां पर वही चीज हमारे पास है, इसमें कोई और ऑप्शन नहीं है। अगर आप अप्लाई करके देखो ऐसे अप्लाई किया आपने, ये साइज बढ़ाया और देखो इसको rotate भी कर देते हैं, थोड़ा सा rotate करके और उसकी देखिए पोजीशन भी चेंज कर देते हैं। अब देखो हम क्या करते हैं, यहाँ पर डिस्कार्ड करते हैं। जैसे हम डिस्कार्ड करेंगे देखो ये क्या होगा, उस पोजीशन पर आ जाएगा जिस पोजीशन से हमने स्टार्ट किया था Transform करना, तो अपनी जो डिफॉल्ट पोजीशन थी पहले उस पर आ जाएगा। बात समझे। तो अभी आप अप्लाई भी कर सकते हैं और डिस्कार्ड भी कर सकते हैं। इसको आप शॉर्टकट की अगर जाने तो एस्केप से तो ये डिस्कार्ड होता है और एंटर से अप्लाई होता है। और देखिए अभी मैं आपको क्या बता रहा था, मैं बता रहा था कि स्मार्ट ऑब्जेक्ट पर Transform अलग तरीके से अप्लाई होता है और रेस्टराइज लेयर पर अलग तरीके से Transform अप्लाई होता है। तो अभी क्या है, देखो ये, ये था स्मार्ट ऑब्जेक्ट, मैं इसको रेस्टराइज लेयर बना देता हूं, राइट क्लिक करता हूं और देखो यहां पर रेस्टराइज लेयर मैंने कर दिया। अब रेस्टराइज लेयर जैसी मैंने किया तो देखो ये अब स्मार्ट ऑब्जेक्ट नहीं है। अब मैं इसके ऊपर अप्लाई करता हूं, देखिए कंट्रोल टी प्रेस किया, कंट्रोल टी जैसी प्रेस करेंगे तो देखो यहां पर सबसे पहले आप देखें कि ये जो था ना विड्थ हाइट और देखो एक्स वाई पोजीशन तो आई गई, साथ में देखो यहां पर एंगल के बाद यहां पर देखो हॉरिजॉन्टल एंगल और वर्टिकल एंगल भी आ गया, हॉरिजॉन्टल एंगल, वर्टिकल एंगल और देखो interpolation भी आ गया। मैं इन तीनों ऑप्शंस को आपको अभी बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको जो बता रहा था विड्थ और हाइट के बारे में वो बता देता हूं। देखो जैसे ही हमने कंट्रोल टी प्रेस किया, देखो ये विड्थ 100% हो गई और देखो हाइट भी 100% हो गई। अब मैं क्या करता हूं, इसका साइज बढ़ाता हूं। देखो ऐसे मैंने इसका देखो यहां से साइज बढ़ा दिया। अब देखो यहां पर 215 यानी दो सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह परसेंट हो गया। अब मैं इसको एंटर करता हूं, यानी इसे, यानी इसको अप्लाई करता हूं। देखो अप्लाई किया, अप्लाई करने के बाद फिर से मैं कंट्रोल टी प्रेस करूंगा तो कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद देखो 215 नहीं है, फिर से क्या हो गया, 100% हो गया। बात समझे। तो जितनी बार भी आप इसको अप्लाई करके कंट्रोल टी दोबारा प्रेस करेंगे तो यहां पर जो है परसेंटेज, इसकी हाइट विड्थ की परसेंटेज जो है वो 100% हो जाएगी। अब ये 100% का क्या मतलब है, जब ये 100% हो जाती है तो वो इसको ओरिजिनल साइज समझने लगता है, जो अभी साइज है इसको ओरिजिनल साइज समझने लगता है और फिर वो दोबारा चेंज करता है। जैसे अभी मैं इसका साइज ऐसे करूंगा तो देखो इसको दोबारा से एंटर करेंगे तो अब ये इसको फिर से 100% समझेगा।
तो देखो कंट्रोल टी प्रेस करके देखो हंड्रेड परसेंट है ना, देखो हंड्रेड परसेंट समझ लिया। लेकिन स्मार्ट ऑब्जेक्ट के अंदर ऐसा नहीं है। जैसा कि मैंने अभी आपको करके दिखाया कि स्मार्ट ऑब्जेक्ट उसी परसेंटेज को रखेगा scale में जो परसेंटेज आप उसको कर देंगे। जैसे फाइव परसेंट आपने कर दिया था मैंने, या फोर परसेंट कर दिया, दोबारा हम कंट्रोल टी प्रेस किया तो वापस वही परसेंटेज थी। तो उससे क्या फायदा है? देखिए उससे यह फायदा है कि ओरिजिनल जो है ना, उसकी ओरिजिनल इमेज जो है, जो ओरिजिनल इमेज उसने उठाई थी वो स्मार्ट ऑब्जेक्ट वहां से लिंक रहता है। और आप कितनी बार भी उसको कम ज्यादा करें, साइज को छोटा करें बड़ा करें, उसकी जो क्वालिटी है वो खराब नहीं होती। लेकिन रेस्टराइज लेयर की क्वालिटी खराब हो जाएगी जब आप छोटा करके उसको बड़ा करते हैं। मैं आपको करके भी दिखा देता हूं। देखो अभी ये रेस्टराइज है, अभी मैं इसको छोटा करता हूं। देखिए मैंने इसको देखो छोटा किया ऐसे, और फिर एंटर किया, और फिर मैंने कंट्रोल टी प्रेस किया, और देखो फिर से मैंने इसको बड़ा किया, देखिए ऐसे। अब देखो आप यहां पर इसकी क्वालिटी देखो खराब हो गई, देख रहे हैं आप, ये क्वालिटी ब्लर हो गई। अब मैं लाता हूं स्मार्ट ऑब्जेक्ट दोबारा से, देखो प्लेस एम्बेडेड, इसको ले लेते हैं। अब देखो ये हमारे पास है, इसको मैं छोटा करता हूं। देखिए मैं छोटा किया, देखो अभी कितना परसेंट छोटा कर दिया, वन परसेंट, एंटर किया, ठीक है। अब मैं इसको फिर से कंट्रोल टी प्रेस करता हूं और कंट्रोल टी प्रेस कर देखेंगे तो देखो वन परसेंट ही है। अब देखो फिर से इसको मैं साइज को बड़ा करता हूं, देखो यहां से मैंने साइज बड़ा किया, अब देखो एंटर किया, देखो इसकी इसकी क्वालिटी खराब नहीं हुई। देखो आप इसकी क्वालिटी खराब हो गई, देखो आप देखो दोनों की क्वालिटी में फर्क देखिए, इसकी क्वालिटी खराब नहीं हुई स्मार्ट ऑब्जेक्ट की, कितनी बार भी छोटा बड़ा कर लें, लेकिन इसकी क्वालिटी खराब हो गई रेस्टराइज की। तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट जो है वो उसकी जो स्केलिंग वैल्यू है वो वही रखता है जो पहले होती है, मतलब जो आपने कर दी उसको ही रखेगा, अपने आप हंड्रेड परसेंट तक नहीं लाएगा, ये हंड्रेड परसेंट ले आता है, तो इसलिए इसकी क्वालिटी खराब हो जाती है। अब मैं जो बात कर रहा था, एक interpolation की बात कर रहा था, interpolation किस में आता है। चलो मैं अभी इसको, इस वाले को डिलीट कर रहा हूं और इसको दोबारा से रेस्टराइज बनाऊंगा, ठीक है। इसको दोबारा से मैं क्या करता हूं, रेस्टराइज बना देता हूं। देखो यहाँ पर रेस्टराइज लेयर, अब देखो यहाँ पर interpolation कंट्रोल टी प्रेस करके हम देखते हैं, देखो यहाँ पर ये interpolation है। अच्छा interpolation से पहले ही देखो ये हॉरिजॉन्टल एंगल और वर्टिकल एंगल भी है, ये भी समझ लें। तो देखो हॉरिजॉन्टल एंगल जो है, अगर आप इसको 25 डिग्री कर दें, देखो हॉरिजॉन्टल एंगल हो गया। वर्टिकल करना चाहे वर्टिकल भी आप कर सकते हैं, देखिए ऐसे 25 कर दिया, देखो वर्टिकल एंगल हो गया। तो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल एंगल आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से, जैसे Skew होता है ना, जैसे ऐसे हो जाएगा। इसको आप जीरो कर दें, यहाँ से मैंने जीरो कर दिया, इसको भी मैंने देखो यहाँ पर जीरो कर दिया, ठीक है। तो चलो अब हम interpolation को समझ लेते हैं। तो देखो interpolation क्या होता है, तो जब हम रेस्टराइज इमेज का साइज बढ़ाते हैं या घटाते हैं, तो जब हम साइज बढ़ाते हैं तो उसमें पिक्सल्स बढ़ते हैं, और जब हम घटाते हैं तो उसमें पिक्सल्स घटते हैं। तो पिक्सल्स घटना और बढ़ने के उस टेक्निक को, उसको interpolation यहां पर कहा गया है। तो interpolation से, interpolation के अलग अलग टेक्निक हैं, अलग अलग ऑप्शन है, उनको देखेंगे कि उससे क्या फर्क पड़ता है। तो चलिए मैं यहां पर आपको बताता हूं। देखिए सबसे पहले है नियरेस्ट नेबर। तो नियरेस्ट नेबर जो है ये पिक्सल्स को नियरेस्ट, जो नियरेस्ट पिक्सल होगा उसके बराबर उठाकर रखेगा, उसके बराबर में उठाकर रखेगा। तो क्या होगा कि इसमें स्मूथनेस नहीं आएगी, इसमें पिक्सल्स टू पिक्सल्स उठा के रखेगा, उठा के रखेगा। इसके अलावा जितने भी हैं bilinear, bicubic, bicubic smoother, bicubic sharper, bicubic automatic, ये सब के सब स्मूथ पर काम करते हैं, स्मूथनेस पर काम करते हैं। इनकी नीचे बढ़ते चले जाए स्मूथनेस बढ़ती चली जाएगी, ऊपर से स्मूथनेस कम होती चली जाएगी। तो मैं आपको सबसे ज्यादा स्मूथनेस यानी बाई क्यूबिक ऑटोमेटिक और नियरेस्ट नेबर दिखा देता हूं। बाकी के बीच में तो स्मूथनेस इससे कम करते चले जाएं, कम करते चले जाएं, ऐसे सिस्टम है, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले नियरेस्ट नेबर की बात करते हैं, फिर हम करेंगे बाई क्यूबिक की, ठीक है। तो अब हम नियरेस्ट नेबर की बात करते हैं। देखो अब मैं इसका नियरेस्ट नेबर कर दिया, अब मैं इसका साइज कम करता हूं। देखिए यहां से मैंने इसका साइज कम किया और साइज कम करने के बाद देखिए यहां पर, और फिर मैंने एंटर किया और इसके बाद कंट्रोल टी प्रेस करके फिर से मैं इसका साइज बढ़ाता हूं और बढ़ाने के बाद देखिए एंटर करता हूं। तो देखो अभी क्या हुआ, देखो ये पिक्सल्स शार्पर पिक्सल्स हो गए, सबसे ज्यादा शार्पर पिक्सल्स हो गए। देखो ये क्या हुआ कि पिक्सल्स के नियरेस्ट पिक्सल उठा उठाकर उसने उसके बराबर में लगा दिए। तो ये देखो इस तरह से देख रहे होंगे आप, अभी इसकी शार्पनेस आ गई इसमें और स्मूथनेस खत्म हो गई। अब देखो मैं अंडू कर रहा हूं, कंट्रोल जेड है ना, मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूं। चलिए यहां पे आ गए। अब मैं क्या करता हूं, कंट्रोल टी प्रेस करके अब की बार मैं यहां पर लास्ट वाले दिखा देता हूं, बाई क्यूबिक ऑटोमेटिक, ठीक है। बीच वाले आप देख लेना, समझ जाना, प्रॉपर समझ जाओगे कैसे काम कर रहे हैं, खुद करके देखोगे। इनमें कोई ज्यादा फर्क नहीं आता, इसमें बाई क्यूबिक इनमें ज्यादा कोई फर्क नहीं आता, सबसे ज्यादा फर्क यहां नजर आएगा जो मैं आपको बता रहा हूं, बाई क्यूबिक ऑटोमेटिक। अब बाई क्यूबिक ऑटोमेटिक पे आप कंट्रोल टी आपका है, ये प्रेस हुआ, अब इसको छोटा करते हैं। देखिए यहां पर मैंने छोटा कर लिया और छोटा करने के बाद एंटर किया और एंटर करके कंट्रोल टी प्रेस फिर से किया और अब की बार देखो फिर से इसका साइज बड़ा किया। अब देखो जब तक एंटर नहीं करेंगे तब तक तो ये वैसे ही दिखा रहा है, जैसे ही एंटर करेंगे देखो ये स्मूथ हो गया। अब देखो क्वालिटी तो खराब हुई लेकिन स्मूथ हो गया, बात समझिए, स्मूथनेस है, उसमें स्मूथनेस नहीं थी, है ना, जैसे कि आपने अभी देखा उसमें स्मूथनेस नहीं थी, यहां पर स्मूथनेस हो गई, चाहे वो क्वालिटी खराब हो गई। तो इस तरह से काम करता है interpolation. देखो अभी आप यहां पर देखेंगे ये interpolation इस तरह से काम करता है। अब देखो ये रैप है, रैप के बारे में अभी मैं आपको बताऊंगा, पूरी अच्छी तरह से डिटेल बताऊंगा, अभी आप इसको समझे, ठीक है। क्लियर हो गई ये बात। अब चलिए हम आगे चलते हैं। देखो यहां पर एडिट में और देखो Transform के अंदर देखो ये चीजें हैं, Transform अगेन, scale, rotate. अभी Transform अगेन क्या है, Transform अगेन के बारे में समझे। पहले मैं क्या करता हूं, इसको अंडू कर लेता हूं, है ना, कंट्रोल जेड। तो देखिए इसको हम अंडू करके स्मार्ट ऑब्जेक्ट जहां तक था वहां तक ले आए। तो देखो क्या हुआ कि अगर हम इसको अप्लाई कर दें एक बार Transform इस पे अप्लाई करके और दोबारा से अगर हम वही ट्रांसफॉर्मेशन रिपीट करना चाहते हैं तो अगेन कर सकते हैं। वो कैसे, देखिए मैंने यहाँ पर कंट्रोल टी प्रेस किया और कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद देखो इसका साइज मैंने यहाँ पर छोटा किया ऐसे, और छोटा करने के बाद देखिए इसको जो है यहाँ पर पास आउट कर दिया ऐसे, अप्लाई कर दिया। अब देखिए ये जो लेयर है वो सेलेक्ट है ऑलरेडी। अब हम चलते हैं यहाँ पर एडिट में Transform, और Transform में जाने के बाद हम करते हैं अगेन। जैसे ही हम अगेन करते हैं देखो वो जितना परसेंटेज हमने छोटा किया था उतना परसेंटेज यहाँ पर छोटा हो गया। इसका शॉर्टकट की भी है control shift T. Control shift T अगर बार बार दबाएंगे तो उतना परसेंटेज छोटा रहेगा, चाहे ये मूव करने के केस में हो या फिर rotate करने के केस में हो। Transform अगेन से बार बार रिपीट होता रहेगा, चाहे वो scale हो, rotate हो, Skew हो, कुछ भी हो, यानी Transform की कोई भी प्रॉपर्टी हो। बात समझ गए। अब चलिए मैं अंडू करता हूं इसे और देखो वापस वहीं लाता हूं इसे यहां पर अंडू करके। और अब हम देखो यहां पर चलते हैं Transform में और फिर से देखते हैं। देखो यहां पर अब की बार देखो क्या है, scale. Scale पे क्लिक करते हैं। देखो अब यहां पर scale कर सकते हैं आप इसे, देखो ऐसे scale कम ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है। ऐसी देखो आप इसको राइट क्लिक करके भी वो ऑप्शन लेकर आ सकते हैं, जो ऑप्शन यहाँ पर दिख रहे हैं ये ऑप्शन राइट क्लिक करके भी आ जाएंगे। इसी के ऊपर राइट क्लिक करें आप और देखो यहाँ पर rotate कर सकते हैं, देखो ऐसे rotate, देखो rotate हो जाएगा। अब इससे scale नहीं होगा, rotate ही होगा। ऐसे आप राइट क्लिक करके यहाँ से Skew कर सकते हैं, देखो यहाँ से Skew हो जाएगा, देखो ऐसे, देखो ऐसे Skew कर सकते हैं इस तरह से, देखो नीचे से भी आप ऐसे Skew कर सकते हैं। राइट क्लिक करके यहाँ पर पर्सपेक्टिव कर सकते हैं, देखो पर्सपेक्टिव, तो ऐसे पर्सपेक्टिव कर सकते हैं, दोनों साइड एक साथ चलेंगी, देखिए नीचे ऊपर इस तरह से। राइट क्लिक करके यहाँ पर देखो यहाँ पर distort भी कर सकते हैं। Distort से क्या होगा, एक एक आपका जो पॉइंट होगा, एक एक कॉर्नर, उसको आप ऐसे चला सकते हैं, देखो इस तरह से। तो ये आपका जो है डिस्टॉर्शन से मैं आपको एक एग्जाम्पल भी बना के दिखाता हूँ डिस्टॉर्शन से। देखिए आ, मैं आपको इसको अप्लाई करता हूँ यहाँ पर ऐसे ही और कंट्रोल जेड कर देता हूँ, वापस वहीं आ जाएगा। और देखिए मैं यहाँ चलता हूँ और यहाँ पर मैं इसे प्लेस कराता हूँ, देखो इसको प्लेस कराता हूँ, देखो मैंने प्लेस कराया और इसको जो है मैंने साइज छोटा कर लिया ऐसे, और साइज छोटा करके देखो मैंने यहाँ रख दिया इसको। और अब की बार देखो राइट क्लिक करके मैंने क्या किया, यहाँ पर देखो distort किया, distort करके देखो मैं यहाँ रख सकता हूँ, देखो इसे इस तरह से। ये एक मैं एग्जाम्पल करके दिखा रहा हूँ distort से, देखो ऐसे, तो ये पर्सपेक्टिव की तरह रख जाएगा, देखो यहाँ पर, देखो ये ऐसे हो गया। इसको पास आउट कर दें, देखो ये, तो इस तरह से आप distort कर सकते हैं। चलिए हम वहीं चलते हैं वापस और इसके बाद फिर से हम यहाँ पर देखते हैं इसमें और क्या क्या ऑप्शन है। देखो Transform में, तो देखो Transform में यहाँ पर देखें आप, ये देखो अभी इनको भी बताऊंगा रैप को और इनको सबको बताऊंगा, पहले ये समझे। देखो ये देखो Rotate 180 Degree, जैसे आप 180 डिग्री rotate करेंगे देखो ऊपर से नीचे rotate हो गया, बात समझे। अंडू कर लें और अगर कंट्रोल टी प्रेस करके, कंट्रोल टी प्रेस करके राइट क्लिक करेंगे तब भी आ जाएंगे ऑप्शन। देखो 180 डिग्री, 90 डिग्री, देखो 90 डिग्री क्लॉकवाइज, ये 90 डिग्री हो गया। राइट क्लिक करें 90 डिग्री काउंटर क्लॉकवाइज वापस आ गया, देखो है ना। तो ऐसे आप इसको rotate कर सकते हैं क्लॉकवाइज, काउंटर क्लॉकवाइज या हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल। देखो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल भी होता है, Flip Horizontal उल्टा हो गया, ठीक है। देखो जैसे Flip Horizontal हो गया ऐसे आप वर्टिकल कर सकते हैं, Flip Horizontal कर दे वापस, अब देखो Flip Vertical, तो Flip Vertical करेंगे, देखो Flip Vertical हो गया, ऊपर की तरफ उल्टा हो गया, वापस Flip Vertical कर दें तो देखो हो गया। अब आपके समझ में आ गया होगा। देखो अब है यहाँ पर रैप और देखो ये स्प्लिट रैप, ये क्या चीजें हैं ये भी आप समझ लें, ये भी बहुत काम की चीजें हैं, इसके बारे में आप समझ लें। तो सबसे पहले तो आप ये समझें कि रैप क्या है। देखो रैप जो है आपको पहले भी मैं कई tutorials में करा के आ चुका हूं, लेकिन यहां पर जो है आ, किसी आ, मतलब एक लेयर के ऊपर स्क्वायर रैप हो जाएगा, उसको आप मॉडिफाई कर सकते हैं। देखो ऐसे हम क्लिक करें तो देखो रैप हो गया। अब देखो यहां पर आप ऐसे मूव करा सकते हैं, देखो इसको, देखो इस तरह से ऐसे देखो मूव करा सकते हैं, ये देखो ऐसे मूव करा सकते हैं, जैसे दिल करे वैसे आप मूव करा सकते हैं इसमें। देखो ये ऐसे रैपिंग कर सकते हैं, ठीक है। इसको मैं डिस्कार्ड कर रहा हूं। डिस्कार्ड करने के बाद अभी देखो कंट्रोल टी प्रेस करके यहाँ पर देखो रैप जो है ये भी है, देखो यहाँ पर यहाँ से भी रैप आता है, ये है ना, देखो जैसे ये यहाँ से भी रैप आता है और वो भी रैप है, कभी आप सोच रहे हो ये छोड़ दिया। अब यहाँ पर रैपिंग में कुछ यहाँ पर ऑप्शन भी मिलते हैं रैप के कस्टम, तो देखो ये देख सकते हैं आप आर्क, देखो आर्क जैसा शेप मिल गया, ऐसे देखो आर्क लोअर, इसके अलावा देखो आर्क हो गया ऊपर वाला। अब देखो ऐसी बहुत सारी चीजें, फिश बन गया, देखो फिश के जैसा। तो इस तरह से आप यहां से भी चेंज कर सकते हैं। इसको डिस्कार्ड करके फिर से कंट्रोल टी प्रेस कर रहा हूं मैं।
अब देखो यहाँ पर आप देख रहे होंगे Transform में, यहाँ पर देखो रैप के ऑप्शन मिलेंगे आपको, split wrap horizontal, split wrap vertical. ये क्या करते हैं, कैसे काम करते हैं, इसके बारे में समझिए। पहले आप रैप अप्लाई कर लें। सबसे पहले हमने रैप अप्लाई किया। अब रैप अप्लाई करने के बाद देखो ये ऑप्शन यहाँ भी मिलते हैं, देखो ये देखो यहाँ पर मिल रहे हैं, देखो split the wrap cross wide, ये हॉरिजॉन्टल और ये वर्टिकली। ऐसे आप राइट क्लिक करके देखें तो यहाँ पर मिल जाएंगे split wrap horizontally, split wrap vertically. अब ये करते क्या है, देखो हम करते हैं यहाँ पर स्प्लिट रैप हॉरिजॉन्टली। जैसे हम स्प्लिट रैप हॉरिजॉन्टली करेंगे, देखो यहां पर ये हॉरिजॉन्टली एक लाइन आप डाल सकते हैं, ऐसे लाइन पड़ गई। अब इसको आप मूव करा सकते हैं अपनी मर्जी से, देखो ऐसे, बात समझे, इस तरह से। अगर आप वर्टिकली डालना चाहते हैं, राइट क्लिक करें, यहां पर वर्टिकली डाल दें, वर्टिकली देखो ऐसे वर्टिकली पड़ गई। अब देखो इसको आप यहां से ऐसे मूव करा सकते हैं अपनी मर्जी से, जैसे आप चाहें। तो ऐसे आप यहां से भी कर सकते हैं वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली, ठीक है। इसके अलावा देखो ये है, देखो यहां पर क्रॉस वाइज। अब क्रॉस वाइज क्या है, देखो अभी क्या है, कंट्रोल जेड कर रहा हूं मैं, देखो इसको कंट्रोल जेड कर दिया मैंने, और देखो ये भी कंट्रोल जेड कर दिया ऐसे, और देखो ये हो गया। अब हम राइट क्लिक करके यहां से करते हैं क्रॉस वाइज। तो क्रॉस वाइज करेंगे तो देखो दोनों आएंगे, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों एक साथ आ जाएंगे। देखो यहां से आप मूव करा सकते हैं, देखो ऐसे, देख रहे हैं ये इस तरह से। तो अब अंडू कर लें। अब देखो यहां पर अंडू करके देखो वापस आएगा। अगर आप क्रॉस वाइज डाल देते हैं किसी को, ऐसे क्रॉस वाइज आपने डाल दिया यहाँ पर, और डालने के बाद आप इसको रिमूव करना चाहते हैं तो आप रिमूव भी कर सकते हैं। राइट क्लिक करें तो देखो यहां पर Remove Warp Split, जैसे आप करेंगे तो रिमूव हो जाएगा। आपने हॉरिजॉन्टल डाला हो तो देखो कैसे रिमूव होगा। अगर आप वर्टिकली हॉरिजॉन्टली ऐसे डालते हैं तो देखो इस पर क्लिक करके रिमूव होगा, ऐसे यहाँ पे क्लिक करें रिमूव कर दें। अब देखो यहाँ पर ये जो गाइड्स आ रही हैं ये वाली, इनको किस तरह से हम हटा सकते हैं और फिर लगा सकते हैं, मतलब हटाना मतलब शो कर सकते हैं और हाइड कर सकते हैं। तो देखो राइट क्लिक करके यहाँ पर टॉगल गाइड कर सकते हैं। टॉगल गाइड करेंगे देखो ये हाइड हो गई, दोबारा से टॉगल गाइड करेंगे तो देखो ये फिर से शो हो गई, ठीक है। अब इसके अलावा देखो इसमें एक और ऑप्शन बचता है, देखो यहां पर कन्वर्ट रैप एंकर पॉइंट। तो देखो ये क्या काम करता है इसके बारे में भी समझ लें। देखो अभी हम क्या करते हैं, वर्टिकली यहां पर डालते हैं देखो ऐसे, और डालने के बाद अब देखो इसमें दो हैंडल आपके आ जाएंगे, एक हैंडल ये है देखो और एक हैंडल देखो इधर इधर आएगा, देखो ये है। तो दोनों हैंडल अभी एक साथ चल रहे हैं। अगर आप इनको अलग अलग चलाना चाहते हैं हैंडल्स को तो आप क्या करें, राइट क्लिक करें और यहां पर कन्वर्ट रैप एंकर पॉइंट कर दें। इसके बाद देखो ये हैंडल अलग चलेगा और देखो ये हैंडल देखो अलग चलेगा। देखो इस तरह से आप हैंडल अलग कर सकते हैं, देखो इस तरह से। तो इस तरह से अलग अलग कर सकते हैं, एक साथ चला सकते हैं इनको इससे यहां से राइट क्लिक करके, ठीक है। तो देखो ये चीजें तो आपको सब समझ में आ गई होंगी। अब हम इससे एक एग्जाम्पल बना लेते हैं छोटा सा। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको डिस्कार्ड करता हूं और डिस्कार्ड करने के बाद देखिए यहां से फाइल को ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद देखिए मैं ये फाइल ले लेता हूं। एक फाइल मैंने ये खोल ली देखो यहाँ पर, और देखिए ये फाइल मेरे पास यहाँ रखी है। इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं ऐसे, और जूम करके देखिए मैं इसकी टी शर्ट के ऊपर यहां पर Photoshop का लोगो लगाने वाला हूं, और वो भी जैसे सलवटे हैं ना इस तरह से, तो वो कैसे लगेगा वो देखना है। तो अब हम चलते हैं यहां पर और प्लेस एम्बेडेड करते हैं। प्लेस एम्बेडेड करने के बाद देखो यहां से हमने ले लिया ये, और इसको हम थोड़ा छोटा करके यहां पर फिट करते हैं। देखो ऐसे यहां पर लगाते हैं और देखो इधर से भी अब रखने के बाद में देखो ये लगना चाहिए कि बिल्कुल इसमें लगा हुआ है, ऐसे लगना चाहिए। तो अभी हमने इसको अप्लाई कर दिया इस पर, तो अब लग नहीं रहा है ये लगा हुआ है, तो ऐसे लगा दिया कि हमने ऊपर से कोई चीज रखी हुई है। तो इस टी शर्ट के ऊपर अगर लग, लगाना है कि हमें बिल्कुल टी शर्ट के ऊपर रैप हुआ पर लगे, तो हम क्या करते हैं, कंट्रोल टी प्रेस करके इसमें राइट क्लिक करके रैप डालते हैं। देखो यहाँ पर रैप डाला हमने, रैप डाल दिया। और इसके बाद देखिए इसमें स्प्लिट करते हैं, Split Vertically. और वर्टिकली करने के बाद देखो यहाँ पर हमने एक जो है ये लगाई, देखो आ, और देखो ये लगाने के बाद अब हमें क्या करना है, इसको पकड़ के, इस वाले पॉइंट को पकड़ के इसको थोड़ा जूम कर लेता हूं मैं, काम करके आपको दिखाऊं, जूम करके काम करता हूं। देखो ऐसे, और देखो इस वाले पॉइंट को पकड़ के हमने देखो यहाँ रखा ऐसे, और इसका जो एंकर पॉइंट था वो हमने इधर रख दिया, इसका एंकर पॉइंट हमने इधर को बराबर में ले आया ऐसे, देखो ये ऐसे, और देखो यहाँ पर हमने रख दिया। ये एंकर पॉइंट को हमने थोड़ा सा घुमाया ऐसे, और ये वाला जो पॉइंट है देखो ये सलवट हमारी कहाँ जा रही है, ये सलवट हमारी यहाँ जा रही है, तो हम जो है इसको यहाँ ले आए ऐसे, सलवट से पहले ले आओ आप यहाँ पर पहले ऐसे, और देखो यहाँ पर हमने इसको रख दिया। इसको भी थोड़ा सलवट से पहले आप ले आओ यहाँ पर इस तरह से, और थोड़ा सा इसे हैंडल को ऐसे करो अच्छे से इस तरह से, यहाँ पर ले आया इस तरह से। अब ये दिख नहीं रहा, इसकी ओपेसिटी थोड़ी कम कर लेते हैं जिससे कि दिखता रहे सलवट कहाँ पर है कहाँ नहीं है। तो हमने ओपेसिटी थोड़ी कम कर ली। अब देखो ये सलवट हमारी दिखने लगी कि एक सलवट देखो हमारी ये है, और इसके बाद जो है यहाँ पर हमें एक और पॉइंट लगाना है। हम एक बार और इसको राइट क्लिक करके Split Vertical करते हैं, और देखो हम इसे यहाँ लगाते हैं। देखो ऐसे हमने यहाँ लगाया। अब इसको और जूम करके हमें थोड़ा सा देखो यहाँ पर आपको बताता हूँ किस तरह से करना है। देखो ये हो गई सलवट, एक सलवट देखो यहाँ पर आ रही है ये वाली, तो इसमें भी हम यहाँ पर मूव करा सकते हैं। देखो इसे हम वर्टिकली और डाल लेते हैं, राइट क्लिक करके वर्टिकली, और यहाँ पर हम इसे डाल देते हैं। तो इसको हम यहाँ मूव करा लेते हैं। देखो ऐसे हमने यहाँ मूव कराया, और इसको हमने देखो इसके अकॉर्डिंग मूव कराया यहाँ पर। एक जो है हमने बीच में भी इसमें डाल दिया Split Vertical ये वाला, जिससे कि ये बीचों बीच में हमारा काम करे। अब ये जो है ये वाला, ये जो पार्ट है यहाँ से उठा और देखो ऐसे चला गया नीचे को। देखो यहाँ पे सलवट नजर आई। ऐसी ऊपर करते हैं, ऊपर भी देखो यहाँ पर इस वाली सलवट को हम थोड़ा जूम कर लें, देखो इस वाले सलवट को हम यहाँ ऊपर लेके आते हैं और इसको थोड़ा नीचे रखते हैं, देखो ऐसे, और इसको जो है हमने यहाँ पर ऐसे कर दिया, और थोड़ा जूम आउट करके देखो यहाँ पर हमने इसे, इस वाले को थोड़ा सा और हमें इधर को करना चाहिए, ठीक है। अब इस वाले को देखते हैं, इस वाले को, इस वाले पार्ट को देखने के लिए देखो यहाँ पर अभी और सलवटें हैं तो सब पे आप डाल लो, जैसे ये वाली भी है, ये भी है। अभी देखो यहाँ पर आया आप, इस तरह से कर लिया। अब ये जो वर्टिकली और एक देखो यहाँ पर आए, इसमें हमने यहाँ पर यूज करते हैं, यहाँ पर एक और डाल लेते हैं बस लास्ट, और ये हमारे पास ऐसे हमने इसको सलवट यहाँ पे दी।
अब अब मैं शुरू से, शुरुआत से यहाँ से शुरू करता हूँ। देखो यहाँ से करना काम। तो अब देखो ये जो हमारे पास गया है ये नीचे नीचे यहाँ पर जाना चाहिए, नीचे की तरफ इसको स्प्लिट करते हैं। राइट क्लिक करके यहाँ पर देखो कन्वर्ट एंकर पॉइंट रैप करें और देखो यहाँ पर इस तरह से, इस तरह से बनाएंगे इसका मोड़। देखो ये बना सलवट की तरफ और देखो ये ऊपर ऐसे चला गया इस तरह से। ऐसे ही आपका अगला वाला, आपकी बार ये जो है यहाँ पर भी हमें अब ये सलवट जो है कुछ वैसी नहीं है, एकदम से डाउन नहीं है, तो इसको आप आगे बढ़ा के ऐसे कर सकते हैं इस तरह से। ये वाली सलवटें भी हम कवर कर सकते थे, लेकिन अगर आप इसको देखें यहाँ पर तो देखो ये जो है एंकर पॉइंट के अलावा आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं, देखो ऐसे। तो ये हमारे पास हो गई। देखिए ये हमने ऊपर कर दिया। अब नीचे भी हम ऐसे ही कर सकते हैं। देखो नीचे हमारे पास यहाँ पर ये पूरा सही है, ये ठीक है, और ये वाली हमारे पास थोड़ी हम इसमें कर सकते हैं। देखो ऐसे, ये मुझे ऐसा लग रहा है थोड़े सलवट ज़्यादा है, तो इसमें राइट क्लिक करके कन्वर्ट एंकर पॉइंट कर दिया। गुड। अब हम आगे चलते हैं। देखो यहाँ पर हम देखते हैं इसको भी हमने वैसे ही करना है, थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे ऐसे और यहाँ पर हम इसे चेंज करेंगे। अच्छा ये और लास्ट बची तो इसको भी हम वैसे ही कर देंगे, इसमें कोई अब ज़्यादा वो नहीं बचा है। तो ये देखिए इस तरह से हमारे पास आया। मैंने कंट्रोल माइनस दबाकर थोड़ा जूम आउट कर रहा हूँ, ऐसे जूम आउट करके, और अब देखिए यहाँ पर हम इसको अप्लाई कर देते हैं, अप्लाई, और यहाँ से इसका जो है फुल ओपेसिटी जो थी हंड्रेड परसेंट हमने यहाँ पर कर दी। तो रैप तो हो गया लोगो, लेकिन इसके ऊपर लग नहीं रहा है कि ये, क्योंकि टी शर्ट में जो सलबटें हैं वो ऊपर दिख नहीं रही हैं, तो उसके लिए हम यहाँ से मोड चेंज करके देखेंगे। मोड, जो भी मोड आपको सही लगे उस मोड को आप चेंज कर सकते हैं। जैसे देखो तो मेरी राय में विविड लाइट ज़्यादा ठीक है, विविड लाइट आप कर दें। विविड लाइट करके देखो ये प्रॉपर हमें लग रहा है, थोड़ा ओपेसिटी हल्की कम कर सकते हैं, हल्की सी ओपेसिटी कम कर सकते हैं जिससे कि थोड़ा प्रॉपर लगे। तो देखो अब ये लग रहा है कि लोगो इसके ऊपर यहाँ पर टी शर्ट के ऊपर छपा हुआ है, ठीक है, क्योंकि अब देखो सलवटें भी आ गई और जो इसका रैप था पूरा वो भी देखो यहाँ पर हो रहा है। देखो आप, आप गौर से देखें, जूम करके भी देखेंगे तो देखो रैप भी हो रहा है। देखो ये, देखो ये रैप हो रहा है इस तरह से, देखो ये देखो रैप इस तरह रैप भी हो रहा है, और इसमें देखो जो कलर था कलर करेक्शन शेडो के साथ वो भी आ गया। तो आज इस तरह से एक इमेज के ऊपर दूसरी इमेज को रैप कर सकते हैं और टेक्स्ट को भी रैप कर सकते हैं किसी इमेज के ऊपर। तो गाइज ये था Transform का tutorial. गाइज काफी लेंथी हो गया, लंबा हो गया tutorial, क्योंकि टॉपिक काफी सारे थे इसलिए लंबा हो गया tutorial. तो गाइज फिर भी मैं पूछूंगा कैसा लगा आपको tutorial. अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और गाइज अगर कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। गाइज अगर आप नए हैं, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में, तब तक के लिए take care and bye bye.